Hello and welcome back students, welcome back to Vision Academy. तो देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोगों का हॉल टिकट में कुछ प्रॉब्लम आया था, जैसे कि कुछ लोगों का नाम सही नहीं था printed, कुछ लोगों का Photo नहीं आया था, कुछ लोगों का Signature नहीं आया था। तो उनको क्या करना है कि जिस दिन वो एग्जाम के लिए जाएंगे ना, तो ये Undertaking Form है, ठीक है। आप जब आपका हॉल टिकट डाउनलोड करते हैं तो वहीं पे एक नीचे एक ऑप्शन होता है अंडरटेक, Undertaking Form का, तो उसमें आपको क्या करना है, ये Undertaking Form को आपको डाउनलोड कर लेना है, इसका प्रिंट आउट लेना है। बाय the way मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, साथ में व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप और यूट्यूब कम्युनिटी में सब जगह पर शेयर भी कर दूंगा मैं इसको, ठीक है। तो डाउनलोड कर लेना। इसमें सिंपल तौर पे करना क्या है कि यहाँ पे आपको ना एक Photo आपका लगाना है, ठीक है। इधर पे आपको एक Photo यहाँ पे आपका लगा देना है, ठीक है। आपका एक यहाँ पे रीसेंट Photo यहाँ पे आपको चिपका देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे क्या करना है कि जो भी my details mention in the hall ticket are as under, ठीक है। तो जो भी डिटेल्स आपके हॉल टिकट में मेंशन है वो एज it is यहाँ पे आपको फिल कर देना। Name of the candidate, date of birth, application number, roll number, name of the CET, examination centre details, ठीक है, वो सब यहाँ पे आपको फिल कर देना। ये फिल करने के बाद में आप क्या करेंगे, it is clearly understood by me that the name, तो यहाँ पे क्या आपका गलत हुआ है, नाम गलत हुआ है, Photo गलत हुआ है, Signature गलत हुआ है, क्या गलत हुआ है उसको आपको यहाँ पे उसके लिए मतलब वो चीज़ आपको यहाँ पे बतानी है। तो जैसे नाम गलत हुआ तो information, incorrect information filled by the candidate, यहाँ पे क्या आएगा, नेम आएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएगा, करेक्ट इन्फॉर्मेशन क्या है आपका, ठीक है, वो करेक्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे, ठीक है। Photo है तो Photo आपको मतलब यहाँ पे लिख देना है Photo, ठीक है, Photo आपने ऊपर चिपकाया हुआ है। Signature है तो Signature यहाँ कर देना, डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ बर्थ लिख के यहाँ पे साइन कर देना है। जेंडर है तो ये वो इसको यहाँ पे कर देना। तो करेक्ट और incorrect printed on the hall ticket and application form is filled wrongly by me. I understand that the CET cell is permitting me to appear for the examination by verifying the self certified copy of which is enclosed to the undertaking. ठीक है, इसको लेके जाना है। और इसके साथ में क्या चाहिए आपको, देखो स्टार मार्क किया है ना, स्टार मार्क, तो स्टार मार्क किया तो इसका मीनिंग होता है कि इसके साथ में आपको एक अटैच्ड यहाँ पे सेल्फ सर्टिफाइड रेलेवेंट डॉक्यूमेंट भी लिखे जाए। तो नेम अगर आपका गलत है तो आधार कार्ड का कॉपी आप दे सकते हैं, Photo गलत है तो भी एक आधार कार्ड का कॉपी भी, मतलब गलत है या फिर नहीं है तो उसके साथ में आधार कार्ड का कॉपी आप साथ में लगा दीजिएगा, ठीक है। तो उसके लिए ज़रूरी है। वैसे तो मैं बोलूँगा डेट ऑफ बर्थ वगैरह भी अगर गलत है तो उसके लिए एक यहाँ पे कोई भी एक मतलब प्रूफ को ना साथ में अटैच कर दीजिएगा, ठीक है, सेफर साइड के लिए, ठीक है। कोई भी एक प्रूफ को ना अटैच कर, name, photo, date of birth, gender में से कुछ भी गलती हो रहा है ना तो एक, एक यहाँ पे प्रूफ आधार कार्ड को आप स्टेपल कर दीजिएगा साथ में, ठीक है, तो बेटर हो जाएगा, ठीक है। एक प्रूफ हमेशा उसके साथ में लगा के आप दे दीजिएगा उनको। तो उसको करना क्या है, सिंपली इस फॉर्म को फिल कर लेना है और साइन करना है, ठीक है। यहाँ पे साइन, आपका डेट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। आपका एग्जामिनेशन डेट है फोर, फोर अगस्त, तो फोर जीरो एट, और प्लेस यहाँ पे आप जो भी जगह पे रहते हैं वो प्लेस आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। तो sign of your parent guardian, मतलब कि आपके पेरेंट का साइन यहाँ आ जाएगा, आपका साइन इधर आ जाएगा, और बाकी जो यहाँ पे रहेगा signature of the centre in charge, ये सब जो रहेगा ये सब मतलब आपको यहाँ पे वो लोग साइन करके वेरीफाई करके दे देंगे। अब उसमें आपको क्या करना है ना, जब ये आप ये फॉर्म फिल कर लेंगे अच्छी तरीके से तो इसका एक जेरोक्स कॉपी निकाल लीजिएगा, ठीक है। इसका क्या करना है, आपको एक जेरोक्स कॉपी निकाल लेना और उसको भी साथ में लेके जाना। तो एक फॉर्म एक कॉपी होगा, वो सबमिट कर लेंगे वो लोग, और एक कॉपी पे आपको साइन एंड स्टैम्प करके दे देंगे कि रिसीवल वाला कॉपी आपको दे देंगे, ठीक है। बिकॉज यहाँ पे नीचे लिखा गया है कि candidate to keep one copy of the undertaking with him और हर, मतलब, ठीक है। तो सिंपल तौर पे क्या करना है आपको, यहाँ पे इसको फिल करना है, ठीक है। जो भी गलती हुई उसको इन्फॉर्म करिए इसके अंदर में कि नाम गलत हुआ है, कि Photo गलत हुआ है, कि Signature गलत। अगर Photo गलत हो तो Photo यहाँ पे चिपकाने की जरूरत नहीं, Photo ऊपर आपने लगा दिया, ठीक है, तो वो अपडेट हो जाएगा। और साथ में इसका एक जेरोक्स कॉपी साथ में लेके जाइएगा, ठीक है। फ्रंट एंड बैक की जेरोक्स ले लीजिएगा, ठीक है। जस्ट वो लोग उसमें स्टैम्प करके एंड साइन करके आपको दे देंगे, तो उसका मीनिंग होता है कि वो लोग ने सबमिट कर लिया है, ठीक है, ओके। इनकेस वो खुद ही प्रिंट आउट मार के अगर देते हैं तो वो भी अच्छी बात है, पर आप सेफर साइड के लिए साथ में एक लेके जाइएगा, ठीक है। आई होप सो ये बात क्लियर थी यहाँ पे आप सभी लोगों के लिए। और इनकेस कुछ भी और डाउट रहता है तो कमेंट कर देना, will have a look at to that. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and good bye.